NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम एक बार फिर राफेल फाइटर जेट मामले पर इंटरव्यू करने जा रहे हैं। हमारे साथ हैं डी रघुनंदन, जो कि रक्षा विशेषज्ञ हैं, एरोनॉटिक इंजीनियरिंग इंजीनियर रह रह चुके हैं और एचएएल में काम भी कर चुके हैं। आ, इसके पहले कि इंटरव्यू शुरू करें, आपको श्रोताओं को ये बतलाने की ज़रूरत है कि न्यूज़ क्लिक को लीगल नोटिस भेजी गई है reliance अनिल धीरूभाई ambani ग्रुप की तरफ से टू सीज एंड डेजिस्ट इस मामले पर कुछ करने या कहने के पहले हम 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 हमें रोक दिया गया है। लेकिन न्यूज़ क्लिक ने ये का ये मानना है कि सार्वजनिक हित में और सच्चाई जानने के लिए हमें जहाँ भी जहाँ हम पहुँचते हैं वहाँ जो भी खुलासा की ज़रूरत है वो हम करते रहेंगे, क्योंकि ये सार्वजनिक हित में बहुत ज़रूरी है न्यूज़ क्लिक की तरफ से। रघु, आपका स्वागत है। अब कंपनी ने दो स्टेटमेंट्स इशू किए हैं पिछले दिनों, जिनसे काफ़ी कुछ चीज़ निकल कर आती है, लेकिन जो चीज़ जिसने ध्यान आकर्षित किया वो ये, उन्होंने दोबारा इस बात पर जोर दिया है कि जो 36 फाइटर जेट बनाए जा रहे हैं उनका वो 100 फीसदी इम्पोर्टेड होंगे और हमें ये नहीं पता है कि उनके अलावा कुछ और अगर बनाने की योजना, खरीदने की योजना है तो वो यह बनाया जाएगा कि उन्हें भी ऑफ द शेल्फ खरीदा जाएगा। लेकिन रघु, दोबारा रफाल मामले के बारे में अगर हम बात शुरू करें तो सबसे पहले मैं आपसे सवाल करना चाहूँगा कि ये इसकी शुरुआत वहाँ से होती है जहाँ की वायुसेना ने 126 फाइटर जेट की मांग रखी और वो मांग रक्षा आ, मतलब नेशनल सिक्योरिटी असेसमेंट के आधार पर रखी थी। तो उस 126 का 36 हो जाना, इसके बारे में आपको क्या कहना है?
भाई देखिए, इसमें दो बातें मेरे ख्याल से महत्वपूर्ण हैं। पहला कि वायुसेना को लग रहा था काफ़ी सालों से कि उसकी स्थिति ठीक नहीं है, लड़ाकू विमान उनके पास कम होते जा रहे हैं। जहां वायुसेना को अनुमान था कि उन्हें 42 स्क्वाड्रन की ज़रूरत है, ख़तरा था कि ये 42 के जगह घटते घटते 26 तक पहुंच सकता है, क्योंकि हमारे मिग 21 के जो उड़ान थे वो तो ख़त्म ही हो गए थे, क्रैशेस भी हो रहे थे, बहुत पुराने हो गए थे तो वो ख़त्म हो रहे थे। उसके अलावा हमारे पास जैगुअर, कुछ मिराज, कुछ अन्य जो मिग 29 इत्यादि, मिग 23 एंड 27 ये सब थे हमारे पास, वो भी धीरे धीरे पुराने होते हुए उनको रिटायर करने की ज़रूरत पड़ती। तो वायुसेना को खतरा यह था कि हमारे पास बहुत कम जहाज़ रह जाएँगे, तो इसलिए उन्होंने अनुमान लगाया कि हमें कम से कम 126 लड़ाकू विमान आधुनिक की ज़रूरत है। बड़े डिटेल तरीके से इसका रिक्वेस्ट बनाया था कि किस प्रकार के जहाज़ चाहिए हमें। फिर जो हमारे पास टेंडर के जवाब में आए थे डिटेल, उनमें से छानबीन करके दो जहाज़ यूरो फाइटर और रफाल चुने गए। इनको तीन साल तक बड़े लंबे तरीके से डिटेल्ड तौर पे इनका फील्ड में टेस्टिंग किया गया और उसके आधार पे रफाल को चुना गया। ये सब करने के बाद यकायक इसको 126 से लेके 36 करना, ये तो समझ से बाहर है। दूसरी बात, 126 जो ख़रीदने की बात की थी उसमें था कि हम 18 डायरेक्टली ख़रीदेंगे, जिससे भी हमें ख़रीदना हो, और बाकी विमान को हिंदुस्तान में एच द्वारा हम यहाँ पे बढ़ाएँगे ताकि हमारी क्षमता भी बढ़ेगी इसमें उत्पादन में। अब केवल आप 36 खरीदोगे तो इसमें आप कोई आ, हिस्सा आप यहाँ बना नहीं सकते, वो तो डायरेक्टली आप इंपोर्ट करेंगे, तो वो क्षमता बढ़ाने वाली बात भी ख़त्म हो गई। तो ना आपके पास नंबर है, ना आपके पास क्षमता है।
तो फिर अगर हम ये ऐसा है तो फिर ऑफसेट सर्विसिंग को आप किस रूप में देखते हैं?
देखिए, ऑफसेट का मायने यह है कि जितना पैसा हमने ख़रीदने में खर्च किया उसमें से 50% जो है इस देश के अंदर खर्च होंगे। इसका मतलब केवल नहीं कि इतनी मुद्रा हम कमाएँगे या इतने रोज़गार हम अपने देश में करेंगे, पर इस प्रकार के आधुनिक तकनीक जो हवाई जहाज़ जैसे चीज़ को बनाने में लगता है रक्षा के क्षेत्र में, वो हमारे हाथ में हासिल होंगे।
रक्षा के क्षेत्र में।
भारत देश के अंदर अगर बनेगा इतने आधुनिक लड़ाकू विमान तो हमारी उत्पादन की क्षमता इतनी बढ़ेगी। ये ऑफसेट्स का मायने है। पर अगर आप 36 ही खरीद रहे हैं और वो भी पूरे इंपोर्ट, तो वो ऑफसेट पूरा करने के लिए, 50% पूरा करने के लिए कुछ ना कुछ कॉन्ट्रैक्ट आपके पास आएँगे, पर उसमें से आप क्या ज्ञान हासिल करेंगे, क्या क्षमता यहाँ बनेगी, उसके बारे में कहना मेरे ख्याल से बहुत मुश्किल है। और मुझे नहीं लगता है इतने छोटे कॉन्ट्रैक्ट में, और अब तो सुनाई दे रहा है कि तकरीबन 101 कंपनी इसमें ऑफसेट्स में जुड़ेंगे। इसका मतलब है हर एक के पास एक चुटपुट कुछ कॉन्ट्रैक्ट जाएगा। इसमें आप क्या जानकारी हासिल करेंगे, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओगे, क्या इसमें क्षमता हासिल करोगे, ये तो मुझे नज़र नहीं आता।
तो आपने जो अभी बात रखी, अगर उस उसको ध्यान में रखते हुए हम ऑफसेट सर्विसिंग की बात करें तो फिर उससे आप क्या निकाल निष्कर्ष पर आते हैं?
देखिए, अगर हम केवल 36 जहाज़ खरीद रहे हैं तो उसमें से 50 फ़ीसदी आपने ऑफसेट करना ही है, पर क्योंकि इस कॉन्ट्रैक्ट में ये तय है कि 36 तो आप फ्लाई अवे कंडीशन में ख़रीद रहे हैं, मतलब सीधा का साधा वो इंपोर्ट हो रहा है, तो इन 36 के लिए यहाँ पे मैन्युफैक्चर नहीं होगा। तो पर आप परंतु क्योंकि ये अनिवार्य है तो 50 फ़ीसदी आपने खर्च करना ही है। तो दसॉल्ट जो कंपनी है वो अपने तरीके से कुछ सब कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे देगी ताकि वो आगे आने वाले दिनों में अपने बाकी जितने काम हैं उनके लिए कुछ कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे देगी, जिससे कि पच्चीस पचास फ़ीसदी यहाँ पे खर्च होगा। पर अब सुनने में आया है कि तकरीबन 101 कंपनियों के साथ कॉन्ट्रैक्ट्स हो रहे हैं ऑफसेट्स के। अगर 50 फ़ीसदी आप 100 कंपनियों में बांट रहे हो, फिर तो इसका मतलब है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो ये कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो चुटपुट कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे, कुछ छोटे-छोटे पुर्जे इसमें बनाए जाएंगे। तो अगर वो वैसे होता है हिंदुस्तान में, तो इसमें ज्ञान क्या हासिल करोगे आप, क्षमता क्या हासिल करोगे तकनीकी तौर पे, ये मेरे ख्याल से कोई ना के बराबर होगा। इसमें आपका कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होने जा रहा है।
लेकिन इसमें जो बल्क होगा वो तो लगता है कि जो दो जॉइंट वेंचर दसॉल्ट और थेल्स ने reliance अनिल धीरूभाई ambani ग्रुप के साथ साइन किए हैं, वो ज़्यादा लगता है संभावना उसकी है कि सबसे ज़्यादा उन्हीं के पास जाएगा। कंपनी खुद भी कह रही है कि 25 प्रतिशत, तीस हज़ार का 25 प्रतिशत तो वो खुद ही मान रही है। लेकिन अगर दसॉल्ट का हम हिस्सा देख लें कि वो 50 प्रतिशत, मतलब उस पूरे ऑफसेट का 50 प्रतिशत तो उसी के पास है और साढ़े छः हज़ार करोड़ थेल्स के पास है, साढ़े पाँच साफरान और तीन हज़ार एम बी आर डी के पास है। तो इससे ये स्पष्ट है कि बल्क जो है उसकी संभावना है कि वो धीरूभाई ambani के पास जाएगी, जिनके पास कोई प्रीवियस एक्सपीरियंस नहीं है। जैसा कि रघु आपने बताया कि इससे कोई हम इंडिजीनियस कैपेबिलिटी हासिल नहीं करेंगे, ऑफसेट के पीछे अवधारणा क्या थी?
देखिए, ऑफसेट का मतलब आ, ही ये था, मकसद ये था कि इससे न केवल कुछ मुद्रा यहाँ पे खर्च हो, ना केवल कि यहाँ पे कुछ रोज़गार हासिल हो, पर मेन चीज़ है कि जब आप लड़ाकू विमान या कोई अन्य यंत्र यहाँ पे बनाएँगे तो ये काफ़ी आधुनिक एडवांस टेक्नोलॉजी के होते हैं। ऑफसेट अगर यहाँ पे करोगे, इसका मतलब ये होता है कि आपको ये ज्ञान हासिल होगा, तकनीक की जानकारी हासिल होगी, उसकी क्षमता यहाँ पे बढ़ेगी और उसको बनाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे बनेगा। ये मकसद होता है ऑफसेट्स का। पर मुझे लगता है कि धीरे धीरे पिछले आठ दस साल से ये जो ओरिजिनल मकसद था ऑफसेट्स का, ये पीछे हटता गया। इसलिए कि जो विदेशी कंपनियाँ हैं जिनसे आप ख़रीद रहे हो, अब ज़ाहिर है कि वो आपको आसानी से टेक्नोलॉजी नहीं देना चाहते, कोई भी नहीं देना चाहेगा, पर आपके हाथ में एक पावर है कि आप इतने पैसे का एक डील करने जा रहे हैं उनके साथ, तो उस लालच में आप कंपनी को दबाव में डाल सकते हो कि देखो हम आपको इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं, अगर आपको चाहिए तो आप ये ऑफसेट्स यहाँ पे लगाइए ताकि इसकी मैन्युफैक्चरर यहाँ पे हो, और उस दबाव में उनको मजबूर करके उनको लाएँगे। उल्टा ये हुआ है कि उन्होंने आप पे प्रेशर डालना शुरू कर दिया कि आप मत करो। धीरे धीरे हमने इस ऑफसेट के क्लॉज को डाइल्यूट करते गए, उसका जो ओरिजिनल मकसद था उसको निकाल दिया, और अब बेसिकली ये रह गया कि आप कहीं ना कहीं से जोड़ मोड़ के इतनी मुद्रा यहाँ पे खर्च कर दो, चाहे उसमें टेक्नोलॉजी आए या ना आए,
तो मतलब जुगाड़ हो जाए किसी तरह से सर्विस ऑफसेट सर्विसिंग का।
जुगाड़ हो जाए किसी ना किसी से कि ऑफसेट सर्विसिंग। तो अब क्या हो रहा है कि वो इस प्रकार से ऑफसेट्स को कर रहे हैं, जैसे आपने कहा पचास प्रतिशत उन्होंने खर्च करना है, पचास प्रतिशत का आधा एक कंपनी के पास चला गया, ambani ग्रुप के पास, बाकी एक मोटा हिस्सा थाल्स के जो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रेडार का है वो गया, और एक मोटा हिस्सा जो हमारे भारतीय इंजन जो है कावेरी इंजन, उसके डेवलपमेंट में फ्रांसीसी कंपनी जो इंजन मैन्युफैक्चरर है स्नेकमा, उनके साथ एक संबंधित उसके डेवलपमेंट में चला गया, जो आप rafael deal के साथ कोई मतलब नहीं है उसका, किसी और इस जहाज़ में वो काम आएगा। बाकी जो सत्तर अस्सी कंपनी के साथ रफाल ने डील किए हैं वो तो केवल चुटपुट कुछ होंगे। जाहिर है कि अगर वो इतने पैस, कम पैसे में आपने सत्तर कंपनियों के बीच में बांट दिया तो ना उसमें कोई ख़ास इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा यहाँ पे, ना कोई ख़ास जानकारी आपको हासिल आ, होगा।
और अगर होगी भी तो वो कमर्शियल एग्जीक्यूटिव जेट लाइनर बनाने के लिए शायद होगी।
होगी, जेटलाइनर के लिए होगा। उसमें भी मेरा ये मानना है कि वो इस प्रकार से तोड़ तोड़ के उसका काम करवाएगी जिससे कोई ख़ास जानकारी यहाँ पे हासिल ना हो पाए।
हासिल ना हो पाए।
दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि मैंने अभी पढ़ा अखबार में कि ambani ग्रुप ये कह रही है कि आ, हमारे जो आलोचना कर रहे हैं हम जैसे लोग कि भाई आपके पास एक्सपर्टीज़ नहीं है, तो कह रहे हैं कि अब ये इर्रेलेवेंट है, हमारे पास एक्सपर्टीज़ नहीं है तो क्या हुआ, क्योंकि रफाल को बनाने में तो हमें काम नहीं दे रहे, किसी और चीज़ में दे रहे हैं। बात यह है कि अगर हम ऑफसेट्स पे मजबूर करते दसौत को, Hindustan aeronautics, BEL, public sector कंपनियों के साथ, ये बड़ी कंपनी ऐसे हैं जो इस तकनीक की जानकारी को हासिल करके अपने काम में उसको लेके आगे ये जानकारी को बढ़ा सकती है। अगर ambani ग्रुप जैसा कंपनी है जिसके पास कोई अनुभव नहीं है, उनको अगर आप मैन्युफैक्चरिंग का कॉन्ट्रैक्ट देंगे, उत्पादन का, तो वो टेक्नोलॉजी को हासिल ही नहीं कर पाएंगे। टेक्नोलॉजी को हासिल वो कंपनी कर सकती है जिसके पास टेक्नोलॉजी का अनुभव हो और कुछ जानकारी हो, तो वो अब्जॉर्ब कर सकता है।
और अब्जॉर्ब कर सके। इसके, इसका मतलब है कि दाल में ज़रूर कुछ काला है और कई लेवल्स पर काला है, जिसकी की बुनियाद और सबसे अहम मुद्दा जो है रघु, जिस पर कि मैं आना चाहता हूँ, वो ये कि 126 सामरिक दृष्टि से लिया गया एक कदम था। क्या वो समझदारी बदल दी गई है? अगर बदल दी गई है तो उसके बारे में अभी तक हिंदुस्तान की आवाम को अनभिज्ञ क्यों रखा गया है? ये भी एक सवाल उठता है कि 126 से आप अचानक 36 पर आ गए।
देखिए, ये केवल हिंदुस्तान के आवाम को अज्ञात नहीं रखा गया, देश के जाने माने सैन्य विशेषज्ञ भी सिर घूम रहा है कि ये हुआ क्या, कि वायुसेना कह रही थी पिछले 10 साल से कि हमें 126 चाहिए, यकायक रातों रात उसको बदल के 36 खरीदने की बात हो गई।
36 हो गए।
करने के बाद अब वायुसेना ने फिर एक टेंडर निकाल दिया कि हमें 108 और चाहिए। तो अगर हमें ये 108 प्लस 36 चाहिए थे 144 के आसपास, तो वो पिछला क्यों कैंसिल किया, 36 क्यों लाए और अब दोबारा क्यों कर रहे हो? और अगर दोबारा कर रहे हो तो पिछले 6 साल का जो ट्रायल किया आपने, इवैल्यूएट किया, दूसरे टेंडर, दूसरे जहाज़ को लाए, उनको टेस्ट किया, वो सब करने का क्या फ़ायदा, क्योंकि नतीजे तो वही निकलने हैं जो पहले आए थे, तो आप दोबारा उसी एक्सरसाइज को क्यों कर रहे हो?
मुझे, मैं सबसे ज़्यादा हैरान इस बात से हूँ कि पिछले दस साल से हमने डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर, एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा प्रोसीजर इवॉल्व किया हमारे देश में, क्योंकि बोफोर्स के स्कैंडल के बाद ऐसे लगा कि भारत में हमें कुछ कदम, ठोस कदम ऐसे उठाने चाहिए कि जब विदेशी कंपनियों से ऐसे सैन्य चीज़ें हम खरीदेंगे तो कुछ चेक्स एंड बैलेंसेस होने चाहिए, कुछ प्रोसीजर होने चाहिए ताकि ये इसमें कुछ पारदर्शिता हो, कुछ ट्रांसपेरेंसी हो। पर पूरे डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर को यकायक एक तरफ कर दिया जब मोदी साहब फ्रांस गए थे और 126 के कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करके 36 का कॉन्ट्रैक्ट ले लिया। और जहाँ तक खबर है, ना कैबिनेट को, ना एयर चीफ को, ना डिफेंस प्रोक्योरमेंट काउंसिल को कोई जानकारी थी इसके बारे में। तो पारदर्शिता का क्या हुआ?
रघु, आज की बात यहीं तक, लेकिन इस मामले पर चर्चा बनी रहेगी क्योंकि ये मामला इतने जल्द जाने नहीं वाला है। लिहाजा दर्शक क्या समझते हैं और उनको उनको कैसा लगा उसके बारे में हमें लिखें या हमें बताएँ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।